तो लेगेसीज के लास्ट एपिसोड में आप देख पाते हैं कि होप का लैंडन के साथ ब्रेकअप हो चुका है और यहीं पर क्लियो भी जाने लग रही है स्कूल को छोड़ के और यहाँ पर लैंडन और क्लियो एक साथ हैं। और वहीं पर हम देखते हैं यहाँ पर होप का बिल्कुल मन टूट चुका है कि वो लैंडन के लिए इतना सब करने लग रही थी और अब लैंडन उसके छोड़ के जाने लग रहा है तो उसका दिल टूट चुका है। ये सब देखा हमने लास्ट एपिसोड में। तो चलिए शुरू करते हैं नए एपिसोड को। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं शो टाइम और यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे लेगेसीज का सीजन 3 का एपिसोड नंबर 14 15 एक साथ। तो चलिए शुरू करते हैं राइट now. और शुरू करने से पहले गाइज वीडियो को जरूर लाइक करना, जितने जल्दी लाइक करोगे मैं टीन वुल्फ भी लाने वाला हूँ, रिवरडेल भी खत्म करूंगा और कुछ मूवी एक्सप्लेनेशन भी जल्दी आने वाले हैं। तो please like share and subscribe. और अब शुरू करते हैं इस वीडियो को। हम पहला सीन देखते हैं पास्ट का, जहां पर 18 महीने पहले ट्रायड के अंदर पहुंच चुका था क्लार्क और वो अभी भी जिंदा है। और हम देखते हैं उसके पास वो आर्टिफैक्ट है जिसके अंदर क्लियो बंद थी उस टाइम पे। और हम देखते हैं उसी के पास रहने की वजह से उसे विजन आ रहे थे, क्योंकि क्लियो एक म्यूस है, उसको आइडियाज देती है, इंस्पिरेशन देती है लोगों को। और यहाँ पर क्लार्क को एक इंस्पिरेशन दे चुकी थी और इस वजह से वो एक जेल के पास आता है और वहां पर किसी को बंद करके रखा गया है। और वहां पर हम देखते हैं क्लार्क उसे आजाद करने के लिए तैयार है, सिर्फ इस शर्त पे कि वो उसे हेल्प करेगा आजाद होने के बाद। और हम देखते हैं यहाँ पर क्लार्क अपने बैक प्लान रेडी रखता है क्योंकि उसे पता है मेलावोर कहीं ना कहीं उसे फंसा सकता है। और फ्यूचर में वैसा हुआ भी, जहां पर मेलावोर ने उसको गर्दन से कटवा के वापस मेलावोर पिट के अंदर डलवा दिया था। और अब हम प्रेजेंट टाइम में देख पाते हैं कि होप को बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है और वो अपना मैजिक को कंट्रोल नहीं कर पा रही है और यहाँ वहां तोड़फोड़ मचा रही है। और ये सब लोग ऑब्जर्व कर पा रहे हैं कि लैंडन के जाने के बाद होप अपने आप पे बहुत ज्यादा गुस्सा है कि लैंडन ने उसे डिच कर दिया है। और अब ये सारी सिचुएशन देख के जोजी हेल्प करना चाहती है होप को और वहां पर उससे बोलती है कि मेरी बहन किसी कैंप में गई थी अपने गुस्से को कंट्रोल करने के लिए, बट वो एक हफ्ते से आई नहीं है, मतलब उसके साथ शायद कोई गड़बड़ हो सकती है और हमें जाके चेक करना चाहिए। और हम देखते हैं होप ना चाहते हुए भी जाती है और पता चलता है जोजी का पूरा प्लान था कि होप को भी उसी कैंप में लेके जाए जिससे वो शांत हो जाए। बट हम देखते हैं लिजी तो कुछ ज्यादा ही शांत थी, जो रियल में पॉसिबल नहीं है, तो शायद इस कैंप में कोई गड़बड़ चल रही है और यहाँ पर ये होप को भी लेकर आ चुके हैं। और अब आने के बाद हम देखते हैं वहां पर कुछ गड़बड़ तो चलने लग रही थी, ऐसा होप को लगता है, क्योंकि इतने खुश तो कोई रह ही नहीं सकते हैं लोग। और हम देखते हैं वहां पर सिर्फ वुमन विचेस थी और वहां पर उनको क्रिस्टल्स दिए गए थे। हर क्रिस्टल उनकी मेंटल स्टेट को दर्शाता था। जिस तरह के ब्लू क्रिस्टल वो दर्शाता है कि आप बिल्कुल पीस में हैं, रेड का मतलब बहुत ज्यादा गुस्से में है और कंट्रोल खो रहे हैं अपने आप पे। हम देखते हैं लिजी को ब्लू वाला मिल चुका था और बहुत ही ज्यादा काम फील कर रही है, बट होप को ये देख के पता नहीं चलता है क्योंकि वो बचपन से जानती है लिजी को और वो इतनी शांत कभी पहले थी नहीं। हम देखते हैं कवन इकट्ठा होता है वहां पर और यहाँ पर हम देखते हैं लिजी उनको लीड कर रही थी क्योंकि जो मेन विच एंडी है जो ये सब करने लग रही थी वो लिजी को चुनती है क्योंकि अपने माइंड में एकदम पीस बना के रख चुकी थी। बट हम देखते हैं वहां पर एंडी की नजर पड़ती है होप पे, वो होप को बुलाती है और होप को बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं था इन चीजों में, बट तभी एंडी अपने हाथ होप के हाथ पे रखती है और एक जादू सा होता है और पता लगा लेती है कि होप के पास मैजिकल पावर्स हैं और वो भी बहुत पावरफुल वाली। और हम देखते हैं एंडी का अब नया टारगेट बन चुकी थी होप और वो लिजी को साइड कर देती है। और ये देख के लिजी को बहुत बुरा लगता है और वो अपना पीस जो था वो खोने लगती है और उसका क्रिस्टल लाल होने लगता है और यहाँ पर होप को कंट्रोल होने लगता है अपने सारे इमोशंस पे। और ये शायद वो विच एंडी कर रही थी जो उसकी कवन लीडर थी। हम देखते हैं ये देखने के बाद वहां से चली जाती है लिजी और होप को बिल्कुल काम फील होता है और ये देख के तो अब जोजी को भी डाउट हो रहा था। और हम देखते हैं एंडी कान में बोलती है होप के कि वो उसी का वेट कर रही थी इतनी पावरफुल विच का। और वही हम देखते हैं बाद में लिजी जाके मिलने की कोशिश भी करती है एंडी से, बट एंडी साफ कर देती है कि अब उसके पास नया टारगेट है तो शायद वो उस पर इतना फोकस ना करे। और ये देखने के बाद लिजी को गुस्सा आने लगता है और उसके सारे प्लान जो पीस हासिल करने के थे वो अब खत्म हो चुके हैं। और अब हम देखते हैं लिजी को जो नॉर्मल करने का ट्राई करती है अपनी पूरी सिचुएशन को, बट अभी भी उसे डाउट था और उसको वही ग्लव्स मिलता है जो एंडी पहन के सारा मैजिक किया करती थी लोगों को शांत करने का। हम देखते हैं उसकी एक दोस्त उसको ट्राई करती है और एकदम शांत हो जाती है। और हम देखते हैं इस बार डाउट होने लगा था लिजी को कि अब तो कुछ गड़बड़ है। और इस बार लिजी चुपचाप जाती है एंडी को देखने के लिए उसके रूम में और पता चलता है कि जो उसका क्रिस्टल है वो नकली क्रिस्टल है जो सबके पास है, वो कलर चेंज करता है और ना पहनने पे व्हाइट हो जाता है, बट एंडी का ब्लू का ब्लू ही रहता है, तो मतलब उसके साथ कोई गड़बड़ है। और वहां पर अपने ग्लव्स को डस्टबिन में फेंकती है, ना किसी को धोने के लिए देती है, तो मतलब वो किसी प्लान के पीछे है। और एंडी अपने आप से मिरर में देख के बोलती है कि हमको आज़ादी मिलने वाली है और हम डिजर्व करती हैं। और ये कहने के बाद एंडी वहां से चली जाती है। और अब डाउट था पूरा लिजी को कि शायद वो किसी कल्ट या कवन के अंदर है जो बहुत ही कुछ गलत काम करने में इन्वॉल्व है। और फिर हम देखते हैं एंडी के बाथरूम में जाते ही वो एकदम कमरे के अंदर खिड़की से आती है, चेक करने की कोशिश करती है कि कौन सी दवाई है जो अपने ग्लव्स में डाल रही है और पता चलता है ट्रायड की दवाइयां डालने लग रही है, मतलब ये विच ट्रायड के साथ काम कर रही है और कुछ तो उसके साथ गड़बड़ है। बट तभी हम देखते हैं एंडी बाहर आने का ट्राई करती है और गलती से ट्रायड वाली बोतल गिरती है, टूट जाती है, बट वहां से भाग चुकी थी लिजी अपनी जान बचाते हुए। बट हम देखते हैं एंडी को अब डाउट होने लगा है कि कोई तो उसके ऊपर नजर रख रहा है और शायद वो कोई बड़ा स्टेप ले। और अब वहीं हम देखते हैं लिजी को जो होप और जोजी के पास पहुंचती है, उनको बताना चाहती है कि यहाँ सब कुछ परफेक्ट है, वो गलत है और हमको यहाँ से निकलना चाहिए, हेल्प लानी चाहिए और तभी हम यहाँ पर आएंगे। बट तब तक हम देखते हैं एंडी ने एक बेल बजाई जिसकी मदद से सब माइंड कंट्रोल हो गए और वहां से उसकी तरफ जाने लगे और यहाँ पर लिजी को बेहोश कर दिया क्योंकि लिजी को कहीं ना कहीं भागने का मन था वहां से। हम देखते हैं उसको पकड़ लेती है और एंडी अपने साथ कैबिन में लेके जाती है, उसे बांध देती है और उससे क्वेश्चन करने लगती है कि तुमने ये सब क्यों किया।
बट हम देखते हैं सीधा क्वेश्चन लिजी का था कि तुम ये सब क्यों करने लग रही हो, ट्रायड के साथ क्यों काम कर रही हो। बट तभी एंडी साफ कर देती है कि कोई भी सुपरनैचुरल ट्रायड के साथ काम नहीं करता है, हमें टॉर्चर किया गया था ये सब करने के लिए। और पता चलता है ये वही प्रिजनर है जिससे 18 महीने पहले बात करने लग रहा था क्लार्क। हम देखते हैं एंडी साफ कर देती है कि वो किसी के लिए भी मर्सी नहीं रखती है, वो यहाँ पर सिर्फ अपने लिए आई है और खुद को सपोर्ट करेगी और शायद किसी को यहाँ वहां मरना हो तो उसे कोई मतलब नहीं है। और वहां पर बुला देती है जोजी को जो उसके फुल कंट्रोल में है, बोलती है अपनी बहन को टॉर्चर करने का ट्राई करो और लेके आ जाना इसे, रिचुअल के टाइम पे हमको एक बलि भी चढ़ानी है किसी इंसान की। और ये कहने के बाद वहां से चली जाती है। और ये देख के अब लिजी की हालत खराब हो रही थी कि शायद ये आज मरने वाली है और यहाँ पर उसकी बहन शायद उसको अपने हाथों से ना मारे। बट फिर हम देखते हैं लिजी के पास प्लान था कि वो नॉर्मल तब हो पाई जब उसके अंदर ईविल और डार्क थॉट पहले से आने लगे जैसे वो पहले थी। और तभी हम देखते हैं जोजी को बोलने लगती है कि तुम इतनी परफेक्ट कब से हो गई, तुम अपनी गर्लफ्रेंड फिंच को अकेले स्कूल में छोड़ के आ चुकी हो, तुम नॉर्मल लाइफ चाहती थी हाई स्कूल के अंदर जो तुम्हें नहीं मिली। और ये सारी बातें सुनने के बाद जोजी को गुस्सा आने लगता है और वो अपना कंट्रोल खोने लगती है और नॉर्मल होने लगती है उस माइंड कंट्रोल के बाहर आने पे। हम देखते हैं ये देख के गुस्सा तो आता है जोजी को, बट समझ जाती है कि उसकी बहन ने उसकी जान बचा ली है इस कवन से। हम देखते हैं दोनों वहां जाने का ट्राई करते हैं कि जल्दी से जल्दी भाग जाएं, बट होप के लिए वो प्लान बनाते हैं कि बांध के ले जाएंगे लिजी को उस जगह पे और वो एक्ट करेंगे कि यहाँ पर कोई गड़बड़ हुई नहीं है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं लिजी लेके जाती है जोजी के साथ में उसी कवन इवेंट में जहां पर उन्हें होप को भी अब बचाना है। बट हम देख पाते हैं एंडी को कहीं ना कहीं इस प्लान का पता चल चुका था और यहाँ पर वो लिजी को पहले ही बेहोश कर देते हैं, वो कुछ कह पाए उससे पहले। और वहीं हम देखते हैं उस मोमेंट पे होप को दिया गया था कि इन दोनों को नीचे लेके आओ, बट हम देखते हैं होप को साफ कर देती है जोजी कि वो हार नहीं मानने वाली है। पहली बात तो लैंडन ने उसे छोड़ा है तो उसमें लैंडन की गलती पूरी नहीं है, कहीं ना कहीं तेरी भी गलती है। और ऊपर से दुनिया चाहती नहीं है कि तुम एक साथ रहो, वो मैलावोर का बेटा है, तुम वो हो जो मैलावोर को खत्म करेगी, तुम कंपैटिबल हो ही नहीं एक दूसरे के साथ में। और ये देख के होप को गुस्सा आता है और उसका मैजिक टूटता है और हम देखते हैं वो सीधा एंडी पे अटैक करने वाली थी और यहाँ पर हम देखते हैं बाकी सारी विचेस मर जाती हैं। और ये देख के एंडी साफ कर देती है कि यही उसका स्टार्टिंग से प्लान था, बहुत सारी विचेस को मनाओ कि वो अपने आप को सेक्रीफाइस कर दे जिससे कि इतनी पावर हो कि जो मैंने डील रखी है डेविल के साथ में वो पूरी हो सके। हम देखते हैं ये देखने के बाद होप को गुस्सा आने लगता है कि वो कौन डेविल हो सकता है, बट तब तक हम देखते हैं एंडी बोलते हैं कि ये सब मुझे करना पड़ा, इसमें मेरी कोई गलती नहीं थी और जो प्रॉमिस मैंने किया है उसको मैं तोड़ नहीं सकती वरना मैं मर जाऊंगी। और वहीं हम देखते हैं अपने आप को सेक्रीफाइस कर लेती है, ब्लेम करते हुए होप और उन दोनों को कि तुम्हारी वजह से जो भी मॉन्स्टर आने वाला है वो तुम्हारी गलती होगी। हम देखते हैं वो चली जाती है उसी खड्डे में जिसमें से एक ह्यूमन सेक्रीफाइस चाहिए था। हम देखते हैं वहां पर अपने आप को सेक्रीफाइस कर देती है और ये देख के तीनों टेंस होते हैं कि अब हमारा क्या काम है, उसने हमारे ऊपर एक लिक्विड भी फेंका था जाने से पहले, शायद कोई गड़बड़ ना हो। और वो तीनों वेट करने लगते हैं वहां पर और उनको डर था कि नेक्स्ट मॉन्स्टर ना आ जाए क्योंकि मेलेवोर के लिए ही शायद काम कर रही थी।
और वही हम देखते हैं अगले सीन में तीनों के तीनों हलूसिनेट करने लगते हैं, जैसे कि उनके ऊपर फिर से कोई जादू का असर हो रहा हो, और वहां पर उन्हें एक मॉन्स्टर दिखाई देता है और वो इसके बारे में कुछ भी नहीं कर पाते क्योंकि उन्हें नशा सा हो रखा है उस दवाई का जो उसके ऊपर ट्रायड वाली डाली हुई थी। और वहीं हम अगले सीन में देख पाते हैं Alaric को जो विलियम से जाके मिलता है और पता करता है कि कई दिनों से एमजी स्कूल नहीं आ रहा है, गड़बड़ करने लग रहा है, ना घर पे है ना स्कूल में, तो कहाँ गया है। और वहां पर जहां पर लोकेटर स्पेल से पता चला है वहां पर कई सारे लोगों की मौत हुई है और मिसिंग रिपोर्ट्स भी आई हैं, एनिमल अटैक्स की बात चली है, तो गड़बड़ है। हम देखते हैं इस मोमेंट पर Alaric को नहीं लगता कि ये सब एमजी ने किया होगा क्योंकि वो अच्छा स्टूडेंट था उसका, बट हम देखते हैं विलियम साफ कर देता है कि वो एक रिपर है, वो कर सकता है ऐसा। और हम देखते हैं रिसर्च और इन्वेस्टिगेशन करने के लिए उसी एरिया में पहुंच जाते हैं। और अब वही जंगल में पहुंचने के बाद हम देखते हैं वो दोनों बात करने लगते हैं कि ये सब किया किसने है। और वहीं हम देखते हैं Alaric साफ करता है कि एमजी बिल्कुल नहीं कर सकता है। और वहां पर एमजी भागते हुए आता है जिसके कपड़ों पे खून लगा हुआ था। बट हम देखते हैं विलियम टाइम नहीं लगाता है और उसे रिवेन इंजेक्शन मारता है जिससे कि वो बेहोश हो जाए। और ये देख के Alaric को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। बट विलियम्स बोलता है कि उसकी फैमिली को एक रिपर ने खत्म किया था, वो कोई और नहीं स्टेफन था, और वो ऐसी गलती फिर से नहीं दोहराएगा। बट हम देखते हैं Alaric को लगता है कि एमजी ने कुछ नहीं किया है और ये खून किसी और का है। बट विलियम साफ कर देता है कि यहाँ पर एक रिसर्च टीम भी आई थी, वो भी गायब हो चुकी है, यहाँ पर कोई गड़बड़ कर रहा था और वो कोई नहीं एमजी है। और अब हम देख पाते हैं कि वहां पर उन्हें एक रिसर्च टीम वाले की बॉडी मिल चुकी थी और ये देख के विलियम का गुस्सा कम नहीं हो रहा है। बट हम देखते हैं Alaric अभी भी एमजी की सपोर्ट कर रहा है कि उसे पता है कि उसका स्टूडेंट है भाई, उसका फेवरेट स्टूडेंट में से एक है, वो गलती नहीं करेगा। बट हम देखते हैं विलियम बोलता है ऐसा कुछ नहीं है, मैं देखता हूँ किसी और को भी इसने मारा है कि नहीं। और वो अकेला चला जाता है जंगल में और डेड बॉडी ढूंढने के लिए, क्योंकि उन्हें ठिकाने लगाना होगा और सारे सबूतों को मिटाना होगा। बट जैसा विलियम ने सोचा था वैसे आगे होता नहीं है। हम देखते हैं वहां पर विंडिगो नाम का एक मॉन्स्टर आता है और उसके ऊपर अटैक करने लगता है। और हम देखते हैं इस मोमेंट पे वो भागते हुए अपनी जान बचाते हुए केव के अंदर आ जाता है। और वहां पर हम देखते हैं Alaric उसका पीछा करते हुए उसे ढूंढते हुए वहां पर पहुंच जाता है और बोलता है कि मैंने आवाजें सुनी किसी मॉन्स्टर की, मतलब ये एमजी तो हो नहीं सकता है फॉर श्योर। और वही हम देखते हैं विलियम्स बोलता है हाँ मैं समझ गया एमजी नहीं है, और ऊपर से मैंने देखा कि एमजी यहाँ पर छुप के रहने लग रहा है इस गुफा के अंदर, और मैंने उसकी किताब भी पढ़ी और यहाँ पर उसके ब्लड बैग्स भी हैं, मतलब वो किसी को टॉर्चर नहीं कर रहा है बल्कि हेल्प कर रहा है लोगों को सुपर हीरो बनने की कोशिश में। और हम देखते हैं ये देख के Alaric को बहुत अच्छा लगता है। बट तब तक वहां पर वो मॉन्स्टर आ चुका था। हम देखते हैं आने के बाद उन पर अटैक ही करने वाला था, बट तब तक एमजी वापस आ चुका है, उस मॉन्स्टर को मारता है उसका दिल निकाल के। और ये देख के विलियम्स को यकीन होता है कि रिपर होते हुए भी एमजी अपने आप पे ज्यादा अच्छे से कंट्रोल कर पाता है और वो बेटर ह्यूमन है एज कंपेयर टू विलियम भी। और यहाँ पर इस बात पे Alaric को बहुत ज्यादा गर्व था कि उसका स्टूडेंट अभी भी इतना अच्छा है। और वहीं हम देखते हैं अगले सीन में विलियम्स को बचाने के लिए हॉस्पिटल आ जाते हैं, क्योंकि विलियम्स ने वैम्पायर ब्लड कंज्यूम करने से साफ मना कर दिया था।
वही हम देखते हैं इस मोमेंट पे Alaric को सब कुछ सच बता देता है और बोलता है कि मैंने सीधा कंपेल नहीं किया था ईथन को, I am really sorry और मुझे माफी मांगनी है उस चीज के लिए। बट हम देखते हैं Alaric उसे माफ कर देता है और बोलता है अगली बार से मत करो, तुमने सीख लिया अपने एक्सपीरियंस से और वापस स्कूल में तुम कभी भी आ सकते हो, जरूरी नहीं है कि तुम उन गुफाओं के अंदर रहो। और हम देखते हैं MG वापस आने के लिए तैयार था। और अब हम देखते हैं लास्ट सीन में जहां पर हमने देखा तो Hope और उन सब पे एंडी ने पूरा पोर्शन डाल दिया था ट्राईवार्ड वाले पानी का। हम देखते हो एक बूंद से पूरे कवन को कंट्रोल कर रही थी, इन पे पूरी की पूरी बॉल डाल दी है, तो मतलब कोई खतरनाक इफेक्ट होने वाला है। और यहाँ पर उनके आसपास एक मॉन्स्टर भी घूमने लग रहा है। तो आगे क्या होता है जानते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। और अब हम अगले एपिसोड में देख पाते हैं कि उस ट्रायड वाली दवाई का असर होने भी लग रहा था लिजी, जोजी और Hope के ऊपर। हम देखते हैं थोड़ी दवाई से उसने पूरे कवन को कंट्रोल कर रखा था एंडी ने, तो इतना सारा उसके ऊपर डाल के चली गई है मरने से पहले, तो मतलब इसके कुछ तो उल्टे परिणाम होने ही थे। हम देखते हैं तीनों हलूसिनेट करने लगते हैं इतना ज्यादा कि वो अपने ही ड्रीम्स के अंदर खो जाती हैं। जहां पर हम देख पाते हैं कि वो पहुंच चुके थे एक ऐसे सपने में जो शायद उनमें से किसी एक ने बचपन में लिखा था। हम देखते हैं उस सपने में जाने के बाद वो तीनों हलूसिनेट करने लग रहे थे। और हम पहले दो कैरेक्टर्स को देखते हैं, लिजी को, जोजी को, जिसमें जोजी एक एंड्रॉइड रोबोट बनी है और लिजी एक प्रिंसेस बनी है स्पेस की। और ये स्टार वॉर मूवी जैसा था। हम देखते हैं एक प्लैनेट पे क्रैश कर जाते हैं जहां पर उन्हें Hope मिलती है और तीनों जाते हैं सीधा ईथन के कैरेक्टर के पास उससे हेल्प मांगने के लिए और पता करते हैं कि उनके डैड भी यहाँ पर एक तलवार ढूंढने के लिए आए थे। और वही हम देखते हैं थोड़ी देर में अपने फादर से भी मिल जाते हैं जो कोई और नहीं Alaric है। और हम देखते हैं Alaric उनको लीड करने लगता है, बट तभी पता चलता है कि ये पूरी स्टोरी तो लिजी ने बचपन में लिखा थी और इस वजह से ही इसके सारे कैरेक्टर्स इतने मिलते जुलते हैं लिजी की लाइफ से। हम देखते हैं उस मोमेंट पे उनको तलवार मिल जाती है जो किसी और नहीं जोजी के पास थी। हम देखते हैं जोजी एक एंड्रॉइड रोबोट है और अपने अंदर से तलवार निकालती है, बट पता चलता है Alaric ने उन्हें बिट्रे किया है और उनको पकड़वा देता है। और पता चलता है ये सारी स्टोरी लिजी ने ऐसे लिखी थी जिस तरह की Hope एक डार्क इविल किंग है और उसके खिलाफ वो लड़ने लग रही है और कहीं ना कहीं उसके फादर ने उसे बिट्रे किया है क्योंकि वो Hope से ज्यादा प्यार करता था। बट हम देखते हैं Hope इस सब के लिए माफी मांगती है और सोचने लगता है कि वो यहाँ कैसे निकलेंगे क्योंकि उनका मैजिक यहाँ पर वर्क नहीं कर रहा है। बट तभी हम देखते हैं वहां पर छोटी Hope आ जाती है जो उस सीरीज के अंदर थी और हम देखते हैं ये देख के हमको एंट्री मिलती है छोटी Hope की जो उन सबकी जान बचाती है और अपने साथ लेकर आ जाती है। तभी हम देखते हैं Hope आने के बाद लिजी और जोजी को बताती है जिस तरह लिजी अपनी स्टोरी लिख रही थी और जोजी ने ये सारी बातें दूसरे विचेस तक को बता दी थी जिस स्टोरी में मैं विलन थी, जिस वजह से मेरे को गुस्सा आ रहा था और एमा ने कंट्रोल करने के लिए मुझे एक स्टोरी लिखने को की जिस स्टोरी के अंदर मैं हीरो थी। मतलब तुम्हारी स्टोरी मेरी स्टोरी से कनेक्ट हो रही है जहां पर मैं हीरो हूँ जो छोटी hope mikaelson है।
हम देखते हैं hope mikaelson आती है और बोलती है कि उसे होलो को हराना है जिससे कि अपने माँ बाप के पास वापस जा सके। बट हम देखते हैं बड़ी होप को तो पता है कि उसके पेरेंट्स दोनों मर चुके हैं और होलो को पहले डिफीट कर दिया है, तो शायद ये कोई और नहीं बल्कि मेलावोर है जो नया मॉन्स्टर आ चुका है, उसे इसको हराना होगा। और यहाँ पर वो तीनों को बेहोश करती है और खुद लड़ने के लिए जाती है और वो किसी की जान खतरे में नहीं डालना चाहती है। हम देखते हैं होप जाने के बाद लड़ाई करती है और मेलावोर को हरा भी देती है, बट तब उसे एक सीक्रेट पता चलता है कि उसे अपने आप को ट्राइब्रीड में कन्वर्ट करना होगा और तभी वो मेलावोर को खत्म कर पाएगी। और ये करने के बाद हम देखते हैं वो रियल वर्ल्ड में आ जाती है लिजी और जोजी के साथ में। और अब वही हम देखते हैं रियल वर्ल्ड के अंदर यहाँ पर आ चुका है एमजी वापस स्कूल के अंदर और सब लोग उसको बहुत ज्यादा लव और अफेक्शन से वापस बुला रहे थे। और हम देखते हैं सिर्फ कुछ लोग हैं जो उससे बात नहीं करना चाहते हैं, जिस तरह के जेड हुआ और केलब। हम देखते हैं केलब उसे इग्नोर करने लगता है, उसका रूममेट होते हुए, उसका चड्डी बड्डी होते हुए भी उससे इग्नोर करने का ट्राई करता है। और वहीं हम देखते हैं ये बात Alaric जानता है और उन दोनों को मिशन में भेजता है साथ में, जहां पर उन्हें विंडिगो की बॉडी को दफनाना था जिससे किसी को पता ना चले। और वहीं हम देखते हैं दोनों साथ तो आ जाते हैं बट एक दूसरे को बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। और यहाँ पर एमजी को इग्नोर करने का ट्राई करता है केलब बार बार, और ये देख के केलब को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। हम देखते हैं उसकी बॉडी को दफनाने के बाद वहां पर वो दोनों बात करने का ट्राई करते हैं बट साफ कर देता है केलब कि वो गुस्सा है। पहली बात तो स्कूल छोड़ के चला गया था और ऊपर से सबसे बड़ा सीक्रेट जो उनका था वैम्पायर वाला, वो किसी ह्यूमन को बता दिया। बेवकूफ था क्या वो, हमारे पूरे स्कूल को एक्सपोज कर देता है, इसलिए उससे बहुत ज्यादा गुस्सा है। हम देखते हैं इस मोमेंट पे एमजी कुछ नहीं बोलता है और वहां पर वो जाके देखते हैं कि बॉडी वहां से गायब हो चुकी है। और ये देख के दोनों टेंस होने लगते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है, उसको मार के उनने दफना दिया था। और हम देखते हैं दोनों टेंस होने लगते हैं और वहीं पर हम देखते हैं अगले सीन में Alaric को जो हॉस्पिटल में था और वहां पर वो चिल करने लग रहा था विलियम्स के साथ में, क्योंकि विलियम अब सही होने लगा था। बट हम देखते हैं विलियम एकदम गुस्से में आता है और बोलने लगता है Alaric तूने मुझे इस मिशन पे क्यों लेके गया, ये सारी तेरी गलती थी, इसमें मेरा कोई दोष नहीं है। और हम देखते हैं Alaric बोलते हैं अब तक तो साथ जाने के लिए खुद तैयार था और ये अभी क्या बोल रहा है, और पता चलता है उसकी वाइफ एमा पीछे खड़ी थी। हम देखते हैं विलियम अपनी वाइफ से डर के सारा इल्जाम Alaric पे लगा देता है और बाद में एमा लेती है Alaric की क्लास कि उसके हस्बैंड की क्यों वो जान खतरे में डाल रहा है, जब पता है Alaric के साथ रहेगा तो कहीं ना कहीं उसे खतरा ही होगा, इस सब चीजों का पार्ट बना रहा है। और ये कहने के बाद गुस्सा होने लगती है। बट हम देखते हैं तभी विलियम की हालत खराब होने लगती है और ये देख के उसको सच बताना ही पड़ता है कि विंडिगो नाम के मॉन्स्टर ने इस पर अटैक किया था और पता नहीं विंडिगो मॉन्स्टर तो मर चुका था और वापस क्यों घाव वापस से ब्लीड होने लगा है, मतलब कोई और गड़बड़ भी हो सकती है। और वही हम देखते हैं वो सब ढूंढने लग रहे थे रात होने तक विंडिगो मॉन्स्टर को, जो उन्हें अब तक नहीं मिला है। बट हम देखते हैं ये सब लगता है केलब को कि सिर्फ Alaric का प्लान है हम दोनों की दोस्ती करवाने का और कुछ भी नहीं है। और वहां पर हम देखते हैं जेड भी आ चुका था, जहां पर केलब जेड को पहले बिल्कुल पसंद नहीं करता था, यहाँ पर उससे दोस्ती कर बैठा था सिर्फ एमजी से दूर रहने के लिए। और वो तीनों ढूंढने का ट्राई करते हैं विंडिगो को, जो उन्हें अब तक नहीं मिला है। और अब हम देख पाते हैं अलग अलग होकर ढूंढने के बाद भी ना मिलने पर केलब वहां से जाने का प्लान बनाता है। और वहीं पर हम देखते हैं एमजी आके बोलता है चलो मुझे यहाँ से लेकर चलो। बट हम देखते हैं इस मोमेंट पे वो सोचते हैं जेड का क्या होगा जो पीछे छूट चुका है।
बट हम देखते हैं एमजी बोलते हैं उसको रहने तो मुझे यहाँ से जाना है। और हम देखते हैं Kaleb समझ जाता है कि ये बिल्कुल भी एमजी नहीं हो सकता है, क्योंकि एमजी सबकी परवाह करता है, चाहे उसका दुश्मन भी क्यों ना हो, अगर वो उसके ग्रुप में है तो उसकी केयर करेगा। और हम देखते हैं उनके बीच लड़ाई होती है और पता चलता है कि ये एमजी नहीं है बल्कि वो मॉन्स्टर है जो एमजी का रूप लेके उनके साथ यहाँ से निकलना चाहता था। हम देखते हैं उस मोमेंट पे लड़ाई शुरू हो जाती है और शुरू होने के बाद वहां पर एमजी आता है और अपने आप को देख के घबरा जाता है कि वो कैसे दो जगह हो सकता है और पता चलता है कि वो मॉन्स्टर विंडिगो है। हम देखते हैं आग से उसे जला देते हैं जिससे कि फिर से मर जाए, बट हम देखते हैं जब तक उसको प्रॉपरली नहीं जला जाएगा वो बार बार जिंदा होता रहेगा। और यहाँ पर विलियम की भी जान खतरे में है जब तक वो जिंदा है। और इसलिए हम देखते हैं कि उस मॉन्स्टर को लोग जला देते हैं और यहाँ पर हम देखते हैं एमजी को माफ कर देता है Kaleb उसके बदतमीजी के लिए और उसको इग्नोर करने के लिए। और वही हम देखते हैं दोनों दोस्त बन जाते हैं, जहां पर हम देखते हैं एमजी साफ कर देता है कि उसने जो भी किया एक सुपर हीरो बनने के लिए किया है, जो हर बच्चे का सपना था। जैसे वो कॉमिक्स पढ़ता था वैसा वो बनना चाहता था। और हम देखते हैं Kaleb उसे माफ कर देता है और उसको अपनी टीम में ज्वाइन करता है। और हम देखते हैं यहाँ पर वो जेड को ज्यादा पसंद नहीं करते थे स्टार्टिंग से ही। पहली बात तो वुल्फ है, ये वैम्पायर है, तो पहले से इनकी कम बनती है। वही हम देखते हैं यहाँ से जाने लगते हैं और यहाँ पर एमजी और Kaleb बहुत ज्यादा खुश हैं। और वहीं पर हम देखते हैं एमा को साफ कर देता है Alaric कि टेंशन लेने की बात नहीं है, विलियम्स के साथ मैं हमेशा रहूंगा, उसको सपोर्ट करने के लिए, उसको हेल्प करने के लिए, और उसकी टेंशन वो ना करे। कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स आती है उनकी लाइफ में, बट वो उसको हमेशा सपोर्ट करेगा। और अब हम देखते हैं लास्ट सीन में, जहां पर Hope होश में तो आ चुकी थी और लिजी जोजी के साथ डिस्कस करने लगती है कि कहीं ना कहीं ये ड्रीम्स हमको फ्यूचर दिखाने वाले हैं कि किस तरह मुझे ट्राइब्रीड में पूरी तरह से कन्वर्ट करना पड़ेगा अपने आप को, जिससे कि मैं मेलेवोर को हरा सकूं। बट वही हम देखते हैं लिजी जोजी उसके लिए मना करती है और बोलती है वो उसको सपोर्ट करेंगे, उसके साथ खड़ा रहेंगे हमेशा के लिए और उसको ट्राइब्रीड बनने की अभी कोई जरूरत नहीं है। और हम देखते हैं तभी वो देखते हैं कि वो एक होल था जिसके अंदर वो एंडी गिरी थी, उसी होल के अंदर से कोई निकला है। हम देखते हैं उसके पैरों के निशान देखते हुए देखते हैं कि बाथरूम की तरफ जाने लग रहे थे और वहां पर हम देखते हैं उनको डर था कि एंडी वापस आ गई है तो उसकी बजा देंगे इस बार। बट हम देखते हैं जैसे गेट खुलता है तो वहां पर क्लार्क वापस जिंदा होके आ चुका था। हम देखते हैं लास्ट टाइम इसको मार दिया था नेक्रोमेंसर ने, बट ये किसी तरह वापस जिंदा हो चुका है इस विच की हेल्प से और इसने कोई डील की थी उससे। हम देखते हैं यहाँ पर क्लार्क जिंदा हो चुका है। इस सिचुएशन को देख के Hope और लिजी जोजी को गुस्सा आने लग रहा है और वहीं पर हम देखते हैं क्लार्क जो मेलोवोर का बड़ा बेटा है वो क्या करेगा इन सब के साथ, वो देखेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करो और गाइस लास्ट एपिसोड होने वाला है तो इस वीडियो को लाइक करते हुए जाओ। नेक्स्ट एपिसोड होगा लास्ट एपिसोड।